Welcome to target Sarkari Naukri, मैं हूं इरशाद अली। इस वीडियो लेसन में हम इंडस रिवर की जो मेन ट्रिब्यूटरीज हैं, यानी सिंधु नदी की प्रमुख सहायक नदियों को डिस्कस करेंगे, उन पर जो परियोजनाएं चल रही हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। सवाल सीधे सीधे पूछे जाते हैं इन पर। बाकी हम जो फैक्चुअल डेटा उसको देख लीजिए। जो मेन ट्रिब्यूटरीज हैं इंडस रिवर की, वो पांच सहायक नदियां हैं, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज। इनके बारे में अभी डिस्कस करते हैं। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर हमारे कोर्सेज से स्टडी करना चाहते हैं आप तो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक है, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम जहाँ पर जीएस और मैथ्स की आपको नीड है, सारे कोर्सेज बेसिक से बनाए हुए हैं, बहुत जल्दी आप समझ पाएंगे वहाँ से। ठीक, तो बेसिक प्लस शॉर्टकट जितने भी क्वेश्चन हैं हमने सारे डिस्कस किए हैं, वहाँ पर कर सकते हैं। चलिए, हम डिस्कस कर रहे थे हिमालयन रिवर्स को। हिमालयन रिवर्स में तीन नदियाँ थी हमारे पास, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र। पहले हम डिस्कस कर रहे थे इंडस रिवर को। इंडस रिवर को हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था और इसकी सहायक नदियों को इस वीडियो में। जो इसकी सहायक नदियां हैं वो लिस्ट ये रही, पांच सहायक नदियां हैं इसकी, ये पांच प्रमुख हैं। इसके अलावा और भी नदियां हैं जो सिंधु नदी की सहायक नदियां। सहायक नदियां कौन सी होती हैं? अगर मेन रिवर कोई फ्लो कर रही है, उसको अगर कोई दूसरी नदी ज्वाइन कर ले, यानी उस उस नदी मेन रिवर में, इस मेन रिवर में कोई दूसरी नदी आकर अपना पानी डिस्चार्ज कर दे, इसमें मिला ले अपने आप को, तो वो नदियाँ कहलाती हैं सहायक नदियाँ। तो ये सारी सहायक नदियाँ हैं। ठीक, तो इस तरह की सहायक नदियाँ, बहुत सारी नदियाँ हैं जो सिंधु नदी में अपना पानी मिला लेती हैं, अपना पानी डिस्चार्ज करती हैं। झेलम, चेनाब, ब्यास, रावी, सतलुज, ये पांच पांच मेन हैं। इसके अलावा और भी नदियां जो मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस की थी। तो इंडस रिवर का ओरिजिन कहाँ से होता है? सिंधु नदी का तिब्बत से होता है, चाइना से। और इंडिया में कहाँ से एंटर करती है? जम्मू कश्मीर, और जम्मू कश्मीर में ही फ्लो करती है वो इंडिया में केवल। जम्मू कश्मीर के बाद वो पाकिस्तान में एंटर कर जाती है। पूरे पाकिस्तान में फ्लो होने के बाद वो अरेबियन सी में अपना वाटर डिस्चार्ज कर देती है। ठीक, देखते हैं इसको पिक्चर पे, आप देख लीजिए, यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये रहा इंडिया, ठीक, ये इंडिया है और ये पूरा चाइना है। इधर चाइना में यहाँ पर तिब्बत प्लेट्यू है और यहाँ से इसका ओरिजिन है इंडस रिवर का। ये यहाँ से ओरिजिन हुई, ये चलना शुरू किया इसने, पहले ये नॉर्थ में गई, नॉर्थ में जाकर ये साउथ में आने लगी। देखिए यहाँ पाकिस्तान में एंटर कर गई और लगभग ये पूरे पाकिस्तान में फ्लो करती हुई यहाँ पर, ये पूरा पाकिस्तान है, ये कंप्लीट पाकिस्तान है यहाँ से यहाँ तक। तो आप देख पा रहे हैं पाकिस्तान में फ्लो करने के बाद ये अपना वाटर डिस्चार्ज कर रही कहाँ, इधर यहाँ अरेबियन सी में, अरब सागर में। मैंने बताया था जब कोई मेन रिवर फ्लो करती है, जब कोई मेन रिवर फ्लो को फ्लो करती है, ये रही मेन रिवर, तो इसको बहुत सारी नदियाँ ज्वाइन करती हैं और वो नदियाँ जो ज्वाइन करती हैं वो कहलाती हैं सहायक नदियाँ या ट्रिब्यूटरीज। तो इंडिया में कुछ नदियों का ओरिजिन है और वो नदियाँ ओरिजिन तो इंडिया में है उनका, लेकिन वो फ्लो करते करते अपने वाटर को जो है मिलाकर डिस्चार्ज कर लेती हैं किसमें, कहाँ पर, इस इंडस रिवर में और पाकिस्तान में। ठीक है, देखिए अब पहले बात करते हैं झेलम नदी का। झेलम नदी देखिए ये कश्मीर है, जम्मू कश्मीर का एरिया है, जम्मू कश्मीर में है इसका ओरिजिन स्थल, ठीक है, वुलर लेक के पास। तो झेलम नदी यहाँ से ओरिजिन हो रहा है इसका और ये फ्लो होती होती यहाँ आ गई, पाकिस्तान में एंटर कर जाती है और पाकिस्तान के बाद में ये आपको मिल जाएगी इंडस रिवर में, अपना पानी मिला लेगी। दूसरी तरफ ये है हिमाचल, हिमाचल प्रदेश।
तीन नदियाँ हैं हिमाचल प्रदेश की, चेनाब, रावी और ब्यास, ठीक है। चेनाब रावी भी ओरिजिन होता है, इसका उद्गम स्थल कहाँ है? हिमाचल में है, हिमाचल से इसका उद्गम स्थल माना जाता है। और ये भी अपना पानी इस झेलम में मिलाकर टोटली डिस्चार्ज कर देती हैं, किसके अंदर? सिंधु के अंदर। उसी के बाद में एक और नदी है रावी, रावी का ओरिजिन भी है कहाँ से? हिमाचल से ही, और ये भी अपना वाटर डिस्चार्ज करती है चेनाब के अंदर, ठीक है। तो ये हुआ। और इधर ब्यास, ब्यास का ओरिजिन भी कहाँ से है? ब्यास का ओरिजिन हिमाचल से है। और एक और नदी है जो तिब्बत से आ रही है, वो है सतलज। सतलज तिब्बत से आती है, इधर एंटर करती है हिमाचल में, फिर ये आ जाती है पंजाब में, ठीक है। पंजाब से फ्लो होती है पाकिस्तान। और ये सारी नदियाँ जो एक साथ आ रही हैं, ये पांच की पांच नदियाँ, सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब, झेलम, ये पांचों नदियां अपना कंबाइंडली वाटर डिस्चार्ज करती हैं कहाँ? इंडस में, और वो भी किस जगह पर? पाकिस्तान में। बातें करेंगे अभी इन्हीं की ही, ठीक है। तो यहाँ आप देख चुके हैं, अब इनके फैक्ट वगैरह जो हैं वो लिख लीजिएगा आप, ठीक। तो ये प्लेसेस देख लीजिएगा, ये जम्मू कश्मीर है, ये जम्मू कश्मीर स्टेट है, ये हिमाचल है, ये पंजाब है, और ठीक है ये उत्तराखंड है, ये हिमाचल है आपका, ठीक। आगे चलिए, और अभी पहले मैं इनका बता देता हूँ कौन कौन सी कहाँ से ओरिजिन हो रही हैं। इंडस रिवर का ओरिजिन आप जान गए हैं कहाँ से, तिब्बत से, चाइना से, जम्मू कश्मीर में फ्लो करती है, पाकिस्तान में फ्लो करती है, तीन देशों से होकर फ्लो करती है। झेलम नदी है, जम्मू कश्मीर से इसका ओरिजिन है, पाकिस्तान में फ्लो करती है, ठीक है। देखा है आपने यहाँ पर जम्मू कश्मीर से निकल के पाकिस्तान में फ्लो करती हुई ये मिल जाती है इंडस में। बाकी चेनाब है, चेनाब हिमाचल से निकलती है, जम्मू कश्मीर होती है, फिर पाकिस्तान। रावी है, ये हिमाचल से निकलती है, पंजाब, जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान में फ्लो करती है। ब्यास भी, ये तो ये ओरिजिन स्थल है इनके, ये ओरिजिनल स्थल है इसके सबके, इन सबके अलग अलग नदियों के, ठीक है। और ये सीधे पाकिस्तान में एंड हो रही हैं सारी की सारी नदियाँ, ठीक। दूसरा जो झेलम रिवर है, यहाँ देखिए झेलम रिवर इज ओरिजिनेटिंग कहाँ से? जम्मू कश्मीर से। तो झेलम जम्मू कश्मीर से पाकिस्तान में फ्लो हो रही है, अरेबियन सी में जाकर मिल रही है, ठीक। सवाल आता है किस पर? झेलम नदी पर, which is which city, which is the city, कौन सी सिटी ऐसी है जो कि इसके बैंक पर है झेलम नदी के, ठीक है। तो झेलम नदी के किनारे पर कौन सा शहर है? ये है श्रीनगर। तो श्रीनगर के अलावा झेलम नदी पर वुलर लेक भी पड़ती है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, दोनों पूछे जा चुके हैं आपसे, ठीक है। अब यहाँ से बनते हैं तीन से चार तरह के क्वेश्चन, वो आप देख लीजिए एक बार। How many, how many main rivers in Indus system except Indus. तो इंडस के अलावा, इंडस के अलावा, सिंधु नदी के अलावा सिंधु नदी तंत्र में कितनी मेन रिवर्स हैं? तो अभी देखा था पांच है, झेलम, चेनाब, रावी, न्या, झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलज, ठीक है, ये पांच है। बोला है मेन, मेन, मेन की बात होगी तो ये पांच मेन है, उसके अलावा और भी हैं। In Indus system out of six rivers including Indus, which rivers are originating from the Tibet और चाइना। तो इंडस सिस्टम में कौन सी ऐसी नदियां हैं, कौन सी ऐसी नदी हैं, किसको शामिल करते हुए अगर सिंधु नदी को भी शामिल किया जाए, कौन सी दूसरी नदी है या कौन कौन सी नदियां हैं जो तिब्बत से निकल रही हैं। अभी बताया था एक इंडस है और एक सतलज है। सतलज का आपने देखा, ये देखिए ओरिजिन इसका सतलज का कहाँ पर है, ये भी तिब्बत से ही आ रही हैं, ये देखिए, ठीक है, इसको याद रख लेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अपना, Which river has only one origin in which which river has only origin in Jammu and Kashmir? तो जम्मू एंड कश्मीर में किस रिवर का ओरिजिन है? झेलम का है, अभी देखा था हमने, ठीक। दूसरा है which three rivers are coming from Himachal? Himachal से कौन कौन सी तीन नदियां आ रही हैं? सवाल ऐसे ही पूछे हुए हैं, मैंने ऑप्शंस नहीं लिए हैं, बस इतना याद रखिए, चेनाब, रावी और ब्यास। अगला है which two rivers are only in Himachal and Punjab? Punjab और हिमाचल में कौन सी दोनों नदियां? सतलुज और ब्यास, ठीक है। अगला है which rivers are originating to, sorry, which river are connecting to Jammu and Kashmir? कौन कौन सी नदियां हैं? झेलम, चेनाब और इंडस, ठीक है, ये नदियां हैं, ठीक। अगला देखिए, अब यहाँ पर एक चीज सुनिए, इन पर बनती हैं कुछ परियोजनाएं, ठीक। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिर्फ रिवर लिया है, इंडिया का मैप यहाँ से हटा दिया गया है, तो ये मेन रिवर है आपकी इंडस रिवर। तो ये बाकी जो है ट्रिब्यूटरीज हैं, इन पर कौन कौन सी बांध परियोजनाएं चल रही हैं वो सुन लीजिए आप, वो इंपॉर्टेंट है, आती है एग्जाम में। झेलम नदी पर कौन कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं? एक है तुलबुल परियोजना, ठीक है, तुलबुल परियोजना है, तो इसको याद कैसे रखेंगे? झेलम नदी पर है, इसमें देखिए तू है शुरू का वर्ड, टी यू टू और तू, और ये झेल है, तो तू झेल के नाम से याद रखेंगे रखेंगे कि तुलबुल कहाँ पर है? झेलम नदी पर है। और दूसरी है किशन गंगा बांध जो है वो भी किस पर बना हुआ है? झेलम पर ही बना हुआ है। तो मैंने यहाँ नदियों के नाम लिखे हैं और इन ये बांध जो काले काले ब्लैक आपको दिख रहे हैं, ये इन पर बांध बने हुए हैं, डैम बने हुए हैं, ठीक। तो ये झेलम नदी पर हैं, दो डैम मेन इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगला है चेनाब नदी है, चेनाब नदी पर कौन कौन से डैम है? सलाल डैम है और बगलिहार डैम है और दुलस्ती डैम है। ये तीनों डैम किस किस पर है? चेनाब नदी पर। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा इसको, ठीक है, दिमाग में पिक्चर क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। अगली है रावी नदी, रावी नदी पर कौन सा है? रंजीत सागर डैम है, ठीक। रंजीत सागर डैम किस पर है? रावी पर है। अगला है ब्यास, चौथी नदी है ब्यास, ब्यास पर नहीं है। और यहाँ पर अब है सतलज, सतलज नदी पर जो है प्रोजेक्ट है आपके कौन कौन से? नाफ्ता झाकरी है, नाफ्ता झाकरी है और एक है कोल डैम, ठीक है, कोल डैम। दूसरा है भाखड़ा नांगल डैम भी कहाँ पर है? ये बहुत पूछा जाता है। भाखड़ा नांगल डैम या भाखड़ा नांगल बांध कहाँ पर है? सतलज नदी पर है, ठीक है। और एक जगह जहां पर ब्यास और सतलुज आकर मिल रही हैं, पंजाब में वो जगह है जहां पर इनका संगम है दोनों नदियों का, उस जगह को कहेंगे हरिके, ठीक। जहां पर सतलज और ब्यास का संगम है, जहां पर एक दूसरे से मिल जाती हैं ब्यास और सतलुज, उस जगह को कहा जाता है हरिके। सवाल आता है इनमें से किस जगह को हरिके कहा जाता है? जिस पर ब्यास और सतलुज का क्या है, संगम है, वो कहलाती है हरिके, ठीक। इस तरह से आपने याद रखना है। तो ये जितने भी डैम है ये आपको याद रखने हैं इन, तो ये इंडस सिस्टम हो गया, इंडस की रिवर हो गई ये, आप समझ गए होंगे, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चन बन पड़ते थे वो यहाँ आ गए हैं, ठीक। तो ये इंडस रिवर सिस्टम आपको समझ में आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और नेक्स्ट वीडियो लेसन में हम इसकी जो नदी है अब पढ़ेंगे गंगा सिस्टम को, उसके बाद ब्रह्मपुत्रा, उसके बाद east flowing west flowing. Thank you so much.